हेलो दोस्तों, Be Wise and Wealthy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, लेकिन दोस्तों जैसा हम सोच रहे थे वैसा नहीं हो रहा। कोरोना वायरस हम सोच रहे थे अब केसेस कम होते जा रहे हैं, अब ये खत्म होने के अपने कगार पे आ चुका है। वैक्सीनेशंस अपने जो है चरम पे है, उच्चतम स्तर पे है जो वैक्सीनेशन ड्राइव चल रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बहुत ही बुरी खबर निकल के सामने आ रही है और वो है दोस्तों यहाँ पर मार्च पंद्रह से इक्कीस तक नागपुर में लॉकडाउन लगने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, amid rising corona virus cases, तो कोरोना वायरस के केसेस यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हुए जा रहे हैं और नागपुर में इसकी वजह से लॉकडाउन लगने वाला है। तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है। नागपुर में यहाँ पर लॉकडाउन लग रहा है। महाराष्ट्र के ऑलरेडी कई डिस्ट्रिक्ट्स में ये रिस्ट्रिक्शंस चल रही हैं, चाहे जनता कर्फ्यू से बात करें या फिर नाइट कर्फ्यू से रिलेटेड बात करें, ये ऑलरेडी यहाँ पर चल रहा है। और यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर बोल दिया है, गार्जियन मिनिस्टर नितिन राउत जो है उन्होंने बोल दिया है ओनली असेंशियल सर्विसेज यहाँ पर अलाउ रहेंगी, बाकी सब कुछ यहाँ पर बंद होगा। दोस्तों ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है और जिस प्रकार कोरोना वायरस के you know जब स्टार्ट हुआ था ये कोविड नाइन्टीन और मार्च में जो डाउनफॉल देखने को मिला था स्टॉक मार्केट में, अगर स्पेसिफिकली स्टॉक मार्केट की बात करूँ तो दोस्तों अब यहाँ पर थोड़ा सा हमको सावधान रहने की ज़रूरत है। एज ए इन्वेस्टर्स हमको यहाँ पर थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। लमसम करने से हमको थोड़ा रुकना चाहिए, क्योंकि हेल्थ मिनिस्ट्री ने दोस्तों आज एक बयान दिया है। अभी मैं आपको यहाँ पर एक लाइव बयान दिखाने वाला हूँ। इसके बाद पहले हम इस रिपोर्ट को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पर महाराष्ट्र की बात नहीं करें, अगर हम सेकंड वेव की बात करें ग्लोबली दोस्तों ब्राजील, साउथ अमेरिकन कंट्रीज में हॉस्पिटल भरे पड़े हैं दोस्तों कोरोना वायरस केसेस की वजह से। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर ब्रिटेन में आप देख लीजिए, यू के वगैरह में, साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ में, ब्राज़ील में यहाँ पर बहुत ही तेज़ी से केसेस बढ़ रहे हैं। यहाँ पर ओवरऑल एक थोड़ा सा वापस से नेगेटिव इम्पैक्ट आता हुआ नज़र आ रहा है। हालांकि आप देखेंगे जो वर्ल्ड के ग्लोबल मार्केट्स है अपने ऑल टाइम हाई पे हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक ही नेगेटिव न्यूज़ चाहिए और ये हाई कब नीचे आता हुआ दिखेगा आपको यहाँ पर पता भी नहीं चलेगा, जैसा मार्च में हुआ था। थोड़ा सा हमको यहाँ पर अलर्ट रहने की, थोड़ा सा निवेशकों को सावधान रहने की यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए पंद्रह से इक्कीस मार्च तक लॉकडाउन लगेगा, असेंशियल सर्विस अलाउ रहेंगी ओनली और पीपल जो है should not move out unnecessarily, जैसा कि यहाँ पर डेफिनेटली होना चाहिए क्योंकि लॉकडाउन है, थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रिक्ट रहेगा नियम। और देखिए यहाँ पर private offices will remain closed, government offices will work at twenty five percent capacity पे यहाँ पर काम करेंगे। और देखिए यहाँ पर अगर मैं दूसरे रिस्ट्रिक्शंस, जहाँ दूसरे डिस्ट्रिक्ट में है, महाराष्ट्र के दूसरे जगहों पर रिस्ट्रिक्शंस हैं, देखिए Janta curfew in Jalgaon, Amravati, Aurangabad have also come under the scanner for the corona virus surge being witness there lately. और देखिए कितने हैं, the highest one day spike this year, Wednesday को रिकॉर्ड किए गए हैं दोस्तों यहाँ पर तेरह हज़ार छः सौ साठ फ्रेश एडिशंस। तो ये एक साल का हाईएस्ट वन डे स्पाइक है, जहाँ पर ये कम होता जा रहा था दोस्तों, अब ये वापस से यहाँ पर रफ्तार पकड़ता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए कैजुअल्टीज़ भी हो रही है इसकी वजह से, तो थोड़ा सा यहाँ पर नेगेटिव माहौल है, अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है और काफ़ी दोस्तों यहाँ पर हमको सावधान रहने की ज़रूरत है एज ए निवेशक। और अपनी पर्सनल लाइफ में भी दोस्तों हमको यहाँ पर थोड़ा सा, जितना हम थोड़ा सा यहाँ पर ईज आउट हो गए थे, अब थोड़ा सा हमको अपने आप पर वापस You know अपने इकोनॉमिक जो भी एक्टिविटीज़ है हमारी उन पर थोड़ा सा हमको नज़र रखनी चाहिए। तो ये personal life as well as stock market से रिलेटेड दोनों तरीके से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर हेल्थ मिनिस्टर ने क्या कहा है, देखिए, Madhya Pradesh, Gujarat, Haryana are at the tipping point. मतलब टिपिंग पॉइंट मतलब यहाँ पर दोस्तों एक तरह से आप समझ लीजिए कि क्लिफ पे है। अगर इसको अभी नहीं संभाला गया दोस्तों, यहाँ से ये बहुत ही ज़्यादा भयानक हो सकता है ये सिचुएशन कोविड की। और ये देख लीजिए अभी की लेटेस्ट न्यूज़ है ये ग्यारह मार्च यहाँ पर चार चार सवा चार बजे की, यहाँ पर हेल्थ मिनिस्ट्री ने मध्य प्रदेश, गुजरात और हरियाणा को यहाँ पर रेड अलर्ट पे कर दिया है। देखिए two point four three crore vaccination हो चुकी है, लेकिन स्टिल यहाँ पर जो है केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। Maharashtra has more than one lakh cases today. Madhya Pradesh, Gujarat, Haryana at the tipping point. यहाँ पर देखिए हेल्थ मिनिस्ट्री ऑलरेडी यहाँ पर बयान दे रही है। देखिए Uddhav Thackeray warns of lockdown in some places. तो यहाँ पर नागपुर और अलग जगह पे दोस्तों यहाँ पर लॉकडाउन लगाने की यहाँ पर उद्धव ठाकरे ने साफ साफ यहाँ पर जो है बता दिया है। और देखिए यहाँ पर कई डोजेस लग रहे हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर स्थिति थोड़ी सी बिगड़ती हुई जा रही है, तो हमको यहाँ पर सावधान रहने की ज़रूरत है। और जिस प्रकार से हेल्थ मिनिस्ट्री कह रही है दोस्तों, हमको भी थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में भी। अगर हम बात करें nifty फिफ्टी की, देखिए nifty फिफ्टी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ही है। निफ्टी टच किया था करीब पंद्रह हज़ार चार सौ पचास के आसपास टच करके यहाँ पर एक रेंज बाउंड टेरिटरी में मूव कर रहा है। देखिए एक महीने से एक महीने से यहाँ पर आप देखेंगे रेंज बाउंड टेरिटरी में मूव कर रहा है। और अब दोस्तों जिस प्रकार की न्यूज़ है, अगर यहाँ पर दोस्तों इसको नेगेटिव लिया शेयर मार्केट ने, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर लमसम करना कितना यहाँ पर थोड़ा नुकसानदायक हो सकता है। मुझे लगता है दोस्तों अब जो है निफ्टी यहाँ पर एक रेंज बाउंड टेरिटरी में मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। हालांकि यहाँ पर अच्छे खासे जो है I am F ने या फिर दूसरे जो भी बड़े एनालिस्ट हैं, एक्सपर्ट्स हैं, इकोनॉमिक एडवाइजर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर इंडिया की ग्रोथ को डेफिनेटली अच्छा बताया। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ दोस्तों अभी अभी लमसम मत कीजिए, जो स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच अपनाइए। निफ्टी जो बीज है उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर करेक्ट होता है दस परसेंट तो उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। जो stock specific fundamentally strong shares है दोस्तों उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए, वहाँ पर हमको ज़्यादा फायदा होगा। देखिए ऑल टाइम हाई कितना था निफ्टी का, करीब करीब पंद्रह हज़ार चार सौ पचास के आसपास था और अभी चल रहा है पंद्रह हज़ार एक सौ चौहत्तर। तो अपने ऊपर इस तरह से देखिए अभी भी कितने करेक्टेड लेवल पे हमको मिल रहा है, करीब करीब आप मान के चलिए दो परसेंट के आसपास ये करेक्टेड है। और ये न्यूज़ के बाद अगर स्टॉक मार्केट ने इसको नेगेटिवली रिएक्ट किया तो ये पहला सपोर्ट इसका चौदह हज़ार सात सौ छः पे है दोस्तों, जहाँ पर ये आ सकता है, क्योंकि पिछली बार भी यहीं से आके ये दो तीन बार यहीं से देखिए यहीं से ये नीचे आया था, फिर यहीं से इसने ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर इसने फिर से सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया और हो सकता है फिर से ये चौदह हज़ार सात सौ के आसपास हमको आता हुआ दिखे। तो ये लॉन्ग टर्म जो निवेशक है दोस्तों उनके लिए यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी बन के आ रही है। और जो ट्रेडर हैं दोस्तों वो सावधान रहिएगा थोड़ा सा यहाँ पर बड़ी पोजीशन लेने से, क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी रह सकती है।
जिस प्रकार से ग्लोबली हम क्यूज़ की बात करें, राइजिंग बॉन्ड यील्ड्स की बात करें, या फिर इन्फ्लेशन की इन्फ्लेशन की बात करें, या फिर स्टिमुलस की बात करें, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मार्केट में वॉलेटिलिटी को न्योता देती है। तो यहाँ पर वॉलेटाइल रह सकता है मार्केट, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच अपनाइए। और अगर लॉकडाउन हुआ तो ओनली एसेंशियल सर्विसेज चालू रहेगी, तो आपको जैसे पिछली बार हुआ था दोस्तों, एफ एम सी जी जो कंपनीज़ हैं उनमें आपको ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। एफ एम सी जी कंपनीज अगर स्टॉक स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच आप अपनाएंगे तो कई एफ एम सी जी कंपनीज आपको अभी भी दोस्तों अपने you know two hundred day moving के एवरेज के आसपास मिल रही है। जैसे फॉर एग्जांपल एच यू एल है, अभी भी देखिए वहीं पर ही है, और ज्योति लैब है, डाबर है, नेस्ले है। तो ये सारी कंपनीज अगर लॉकडाउन हुआ तो यहाँ पर F M C G companies हमको फ़ायदे में आती हुई दिखेगी। और बाकी जितने you know financing finance जो बिजनेस हैं, एन बी एफ सीज़ हैं, ये सारे कंपनीज हमको थोड़ा सा वहाँ पर इश्यूज आता हुआ दिखेगा। और भी बहुत कंपनीज हैं, आपको पता है लॉकडाउन के बाद सारा एक तो stock market में इम्पैक्ट पड़ता है, लेकिन आपको स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच रखनी है। हैवी वैल्यू जिसके बहुत ही हाई वैल्यूएशन हो चुके हैं दोस्तों, उनमें अभी लमसम मत कीजिएगा। जो अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं उनमें लमसम इन्वेस्ट मत कीजिएगा। ऐसी कंपनीज हैं जैसे एच यू एल जैसी हैं, और अगर मैं एक कंपनी आपको बताऊं, जेलेट जैसी कंपनी है, एच यू एल जैसी कंपनी है, ज्योति लैब जैसी कंपनी है, ये कुछ कंज्यूमर स्पेस में या फिर F M C ji space में आती कंपनी है जो अपने अभी ऑल टाइम हाई से काफ़ी नीचे चल रही हैं। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी नीचे, मतलब बीस, तीस, चालीस, पचास परसेंट ये अभी करेक्टेड लेवल पे मिल रही है और बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। तो इनमें आप ज़रूर थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपका डिसीजन होगा, मैं सिर्फ यहाँ पर आपके लिए एक ओवरव्यू रखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिएगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है, डाउट है, और क्या आपकी यहाँ पर नज़रिया है लॉकडाउन से रिलेटेड, निफ्टी से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I would be really happy to know. तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.